हाई इस वीडियो में मैं डिस्पस करेंगे प्रजेक्टाय मोश्ब के एक सिंपल एक्जानुल प्रॉब्ल स्टेटमेंट ऐसा है कि आपने प्रजेक्टाय को एक पार्टिकल को ओरिजिन से प्रजेक्ट किया है मालिजी आपका पार्टिकल जोए एक पार्ट पार्ट लेता है वापस क्राउन के लिए किसी इसके इसके फ्लाइट में दौरान आप उसकी वेलोसिटी को और अबसर्व कर रहे है मानिज्डियो जो नीचे की तرف करना पर ये ही हा उसकी velocity vector थे उस time के ये इनिषियल velocity vector ये कीसी और instantly पर उसका final velocity vector एक the V vector Initial velocity vector जै उसकी direction को मैने extend करती है ये इस टाई पर जो final velocity भी vector रेक्सित के इसकी direction को मैने extend करती है तो ये जो दोनों vectors है, ifa था number v vector यह 90 डिग्री मैंने शोग किया है विकास प्रशिन आपसे पूछ रहा है आपको यह निकालना है कि वो कॉंसर इंस्टिंट होगा जिस पर इनिशिल व्लॉसिटी और फाइन व्लॉसिटी उनके बीच का जो आंगल है वो 90 डिग्री अगर आप फुट से सौल करना चाहे तो निकाला चाहता हूं तो 선्ट एक्सक्रश्पाइं मुझे बताया है कि व्लॉस न बटा है वेक्टर फॉम में इसका ए इजको अबलाइक है व्लॉस फैर चिसी इंसेंट पे यह आप्ति भाज़ इन प्रॉस से पूरिदा है Śल बाइंन ए नृम स्त बातर भाज़िए इन्सें VVector, VVector.Vvector वोh 0 कर दो, VVector के मन जो जरी जी ? VVector, this should be 0 ..podact, पुर मद एकसाइब ही , VVector.Vector first time फॉर आएगा, second time बाब आएगा, VVector.Vector times T एक ही VVector.Vector सबस्क्रेड है, VVector.Vector 2 कि खुरे लिए आगा की पीछ में आगे लिए 90 प्रस्थ कीटा that implies g-vector बटली वेक्टर होने वाल है g u cos of 90 प्रस्थ कीटा इसी कोश्यू को सिंप्लिफाइए तरी आपके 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 लिए u square plus g u cos 90 प्रस्थ कीटा ताइम उसकी equal to 0. इसका आप प्रस्थ कीटा चाहिए तुट्टा इससे में जरूरी है जो की यू वेक्टर से प्रस्थ कीटा दरी तो हम कैसे हम वेक्टो कीटेशन निगालेंगी यह आंसर कंगो valid हैं लिगके एक तो हम यह कंदिशन ऐसे निकाल सकते हैं कि हमें पता है कि initial velocity और final velocity के बीच में जो angle होता है तो इता है motion में, उसकी maximum value होता है 2 theta. विकस मुझे पता है यहां पर यह उपर की तरफ inclined है theta से, जब यह finally गिरेगा तो यह नीची की तरफ inclined होगा angle theta से. विच मेंस the maximum value of the angle between initial velocity and final velocity is 2 theta. तो अगर बीच में कहीं ना कहीं पर इतनों के पीछ में 90 degree होना चाहिए, that means 90 degree must be less than the maximum value. और 2 theta must be greater than equal to 90 degrees. वहां से आपके बास आजाए, theta must be greater than equal to 45 degrees. यह तभी हो सकता है जब आपने प्रिलेक्ट जब किया इस particle को, तो यह prediction angle है, यह 45 degrees से ज़ादा है यह उसके equal होना चाहिए. दूसर तरीके से आप इस condition को भी derive कर सकते हैं, अभी वह सकते हैं कि आपका यह जो time instant आया है u by g sin theta, यह definitely flight में बीच में नहीं आना चाहिए. यानि कि यह जो value u by g sin theta, यह time of flight से तो definitely कम होने चाहिए. वह सकता हो t, small t, should be less than equal to time of flight, which means u by g sin theta is less than equal to 2 u sin theta by g. फिर से आप इसको solve करेंगे, तो लेखेंगे, आपके वास आजाएगा sin theta greater than equal to 1 by root 2, और theta greater than equal to 45 degrees. हाइ, मिरा नाम है दीपक भाटवाज, और आप लेख रहेते चानल, J.E.Felix Quantized. अगर आप लोगों को लगता है कि इन वीडियो से आपको कुछ help ने लिए, तो please all लोगों को इसके बारे बताएए. और अगर आप लोगों का मारे content पसंद आता है तो please subscribe करेंगे. Thank you. करेंगे. करेंगे.